हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसा कि आप देख के जान ही गए कौन सा मॉडल है, ये है पच्चीस बीस, ठीक है। तो इसमें जो है प्रिंटर से ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करते हैं वो बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले केबल आप लगा दीजिए, लैन केबल या यूएसबी केबल जो भी करना है आपको, ठीक है। और इसके बाद आपको इसकी आईपी निकालनी, तो आईपी कैसे निकालनी है, कनेक्ट करने के बाद लैन केबल ये सिस्टम में जाना है, सिस्टम मैनेजर में, और ये पासवर्ड डालना, ठीक है, जो मैंने कई बार आपको बता रखा है, ठीक है। और पिन भी यही है, तो आपको पिन भी ये डाल देना seven six five four three two one, ठीक है। ये दोनों करने के बाद आपको ये वाला बटन प्रेस करना है, लॉग इन लॉग आउट, ठीक है। इसके बाद आपको नेटवर्क में जाना है। नेटवर्क में जाने के बाद आपको ये जाना है टी सी पी I P में, ठीक है। टी सी पी I P में I P V four में जाना है, I P V four से I P setting में जाना है। इसमें आप देख लीजिए I P वगैरह आपकी जो है मशीन प्रिंटर ने उठा ली है, तो ये I P आप कहीं से नोट डाउन कर लें, ठीक है। नोट करके रख लें कि ये I P है, ताकि I P subnet mask और गेटवे ये तीनों आप लिख के रख लें। अब आपको I P main है आपकी, I P को लिख के रख लीजिए और ये आप बाहर आ जाइए, ठीक है, या रिसेट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब आते हैं लैपटॉप पे, ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करना है आराम से आप देखेंगे तो अच्छे से समझ जाएंगे। लैपटॉप जो है सेम नेटवर्क से आप कनेक्ट कर लीजिए, चाहे वाईफाई के थ्रू या वायर के थ्रू, लैन के थ्रू, ठीक है। उसके बाद आपको सेम नेटवर्क होना चाहिए, यानी आप मोबाइल से कनेक्ट कर लें, ठीक है। इसके बाद आप सर्च में जाएंगे और ये कमांड में जाएंगे, ठीक है। कमांड में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऐसी ये ब्लैक विंडो आ जाएगी और इसमें जैसे ही आप जाएंगे तो आपको ब्लैक विंडो में लिखना है, देख लीजिए क्या लिख रहा हूँ मैं, आईपी कॉन्फ़िग, ठीक है, आईपी कॉन्फ़िग जैसे ये करेंगे और एंटर मारेंगे, ये देखिए एंटर मार रहा हूँ मैं, तो आपको आईपी एड्रेस दिखा देगा। आइए आपके लैपटॉप या कंप्यूटर का आईपी एड्रेस है, ठीक है। देखिए सेम चीज़ आई है, केवल एक लास्ट का जो डिजिट होता है 54 वो चेंज हुआ है, तो वो ही चेंज होना चाहिए, बाकी सब सेम रहना चाहिए। तो इसका मतलब आपका जो लैपटॉप है या कंप्यूटर है वो नेटवर्क में आ चुका है। तो दोनों चीज़ें सेम आईपी होना चाहिए, बस लास्ट का जो डिजिट है वो चेंज होना चाहिए। तो इसके बाद आपको आईपी डालना है, ठीक है, पिंग लिखना है और आईपी, जैसे कि मैंने एक पहले वीडियो डाला था कि पिंग कैसे कराते हैं, उसी तरह से आप पिंग लिखेंगे, आईपी एड्रेस लिखेंगे और ये स्पेस डाल के माइनस और टी डालेंगे। आईपी एड्रेस मैंने जानबूझ के भी गलत डाला है, तो देखिए अगर गलत रहेगा तो क्या होगा, या फिर आपकी मशीन कनेक्टेड नहीं रहेगी तो क्या होगा। उस कंडीशन में देखिए 912 मैंने डाला जबकि 192 है, एक सौ बानवे है और मैंने डाला है नौ सौ बारह। तो इसको डालने पे जैसे ही आप करेंगे <clears throat> गलत आईपी कहीं भी होगा तो आप ये देखिए, ये एंटर मारने पे ये एरर आ गया, ठीक है, कुछ नहीं हुआ। तो आपको सही आईपी आपको डालनी है, ठीक है। अब मैं फिर से सही आईपी डाल रहा हूँ, one ninety two dot one six eight dot अट्ठारह डॉट सत्रह, ठीक है। तो ये आईपी डाल के, स्पेस डाल के, टी डाल के जैसे हम एंटर करेंगे तो मशीन जो है पिंग करने लगती है। ये देखिए, ऐसे पिंग करनी चाहिए, ठीक है। अगर आपका आईपी सही है, आपका लैपटॉप का भी उसी नेटवर्क में है, सेम है, तो ये ऐसे पिंग करेगी। इसका मतलब आपकी मशीन कनेक्टेड हो गई है, ठीक है। अब ड्राइवर इंस्टॉल करने के लिए ये देखिए, एक भी बीच में ब्रेक नहीं होना चाहिए, जो मैं उंगली से बता रहा हूँ। इसमें रिक्वेस्ट टाइम आउट नहीं आना चाहिए, अनरीचेबल नहीं आना चाहिए, ठीक है। और ये वन मिली सेकेंड आता रहे तो बेस्ट है, ठीक है। फिलहाल तो ब्रेक नहीं होना चाहिए किसी तरह से भी, ठीक है। अब चलते हैं साइड पे, canon की साइड को हम सबसे पहले जो है क्रोम या ब्राउज़र अपना कोई भी ओपन कर लेंगे, ठीक है। ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पे डालेंगे हम गूगल में canon, आराम से, ठीक है। तो यहाँ जैसे हम canon टाइप करेंगे, canon इंडिया का पेज आपको दिख जाएगा। ये देखिए नीचे canon है, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको एक canon इंडिया में जाना है। canon इंडिया को जैसे सिलेक्ट करेंगे, राइट साइड में ये देखिए ऊपर राइट साइड में है सपोर्ट, ठीक है, राइट साइड में सपोर्ट लिखा हुआ है, तो हम इसको जो है सिलेक्ट करेंगे। सपोर्ट को जैसे ही सिलेक्ट करेंगे ये वाले को, बहुत इजी है, मैं बहुत आराम से आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। ये आ जाएगा सपोर्ट को क्लिक करने के बाद। फिर राइट साइड में ये जो एरो है, ये वाला, हाँ ये वाला जो एरो है, इसको इसको प्रेस करेंगे, क्लिक करेंगे तो नीचे जो है विंडो नीचे और पेज खुल के आ जाएगा। <clears throat> ये देखिए नीचे अभी दिख नहीं रहा, रुकिए मैं पेज को थोड़ा सा ऊपर करता हूँ तो आराम से आपको दिख जाएगा। ये देखिए दिखने लग गया। ये देखिए ये सारे प्रोडक्ट canon के आ जाएंगे। तो आपको ये वाला ही सिलेक्ट करना है, मल्टी फंक्शन डिवाइस, ठीक है, multi function business multi function device, ठीक है, ये इसका नाम है, इसको सिलेक्ट करना है। इसमें जाना है आपको इमेज रनर, ठीक है, और इसमें भी सिलेक्ट करना है आपको इमेज रनर। दोनों सिलेक्ट हो गए। अब नीचे जो है प्रोडक्ट लिस्ट आ जाएगी। अब इसमें आपको बहुत सारे मॉडल के ड्राइवर्स दिखेंगे, तो आपको केवल जो चाहिए वो आप कर सकते हैं। तो अभी मैं पच्चीस बीस कर रहा हूँ, तो मैं पच्चीस बीस जो है सिलेक्ट कर लूँगा। ये देखिए बहुत सारे मॉडल हैं, ये देखिए, तो ये मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ।
आराम से। वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत जानकारी मिलेगी इसमें आपको, ठीक है। जैसे सेलेक्ट करेंगे ये खुल जाएगा। कितने बिट का है, क्या है, ये सब आपका कंप्यूटर इसमें दिखाएगा, ठीक है। तो ये जो है ये बहुत सारे ड्राइवर इसमें आपको मिल जाएंगे इस मॉडल के। आपको यू एफ आर टू करके जो आएगा उसको सिलेक्ट करना है। नीचे तक आप दिखा रहा हूँ, है तो ऊपर ही वो, ठीक है। तो ये जो है आप आराम से देख लीजिए। इसके बाद आप यू एफ आर, ये देखिए मैं आराम से वीडियो को थोड़ा सा पास कर देता हूँ। पास में करने पे आपको इजीली दिख जाएगा, ठीक है। यही वाला आपको सिलेक्ट करना है। यही ड्राइवर नॉर्मली सब जगह यूज़ होता है, फिर भी आपके अगर कोई स्पेशल रिक्वेस्ट हो देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लेगा, जो आपकी नेट की स्पीड हो, ठीक है। ये देखिए साइड में ऊपर मेरा डाउनलोड हो रहा है। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो बिट का होगा वो अपने आप ले लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बिट वगैरह की पहले दिक्कत होती थी, अब वो दिक्कत नहीं है। तो ये ठीक है, ये इंस्टॉल हो गया है। और अब इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने में देखिए ये फोल्डर आ गया। अभी अभी ये जिप फाइल है, ठीक है। इसको अनजिप करना पड़ेगा, तो इसको हम ओपन करेंगे। मैं डबल क्लिक कर देता हूँ और यस करना है यहाँ पे। जैसे ही यस करेंगे ये फाइल जो है अनजिप हो जाएगी, ठीक है। ये फोल्डर बन के आ गया। अब फोल्डर को हम ओपन करेंगे, ठीक है। ये येलो कलर का उसी के सेम नीचे आ गया। चाहे तो आप इसको नाम रीनेम कर सकते हैं, अदरवाइज आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं। तो देखिए एक सेटअप ये दिख रहा है, तो ये सेटअप नहीं है। अगर आप इसको ओपन करेंगे, मैं दिखा देता हूँ कि ओपन करने पे आपका क्या आएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये सेटअप को अगर आप ओपन करेंगे तो ये ऐसा कुछ आएगा। तो इससे ये सेटअप नहीं है आपका। और अभी कुछ लोग बोलेंगे कि ड्राइवर ऊपर दिख रहा है उसको कर लें, तो मैं उसको भी दिखा देता हूँ कि वो क्या है चीज़ है। ये देखिए ये जो ड्राइवर्स है इसको खोलेंगे तो इसमें भी आपको सेटअप कुछ नहीं मिलेगा। तो आपको सही जगह से ही सेटअप करना है, ठीक है। ये वाला जो नीचे है ये वाला करना है, ठीक है। नीचे से ऊपर वाला जो था उसको ही करना था, ठीक है। तो यहाँ यस कर देंगे और यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए कहेगा, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये इंग्लिश रहता है, मगर फिर भी आप इंग्लिश सेलेक्ट कर लें, यस कर दें, नेक्स्ट कर दें, ठीक है। इसको कर दें और उसके बाद ये सेटअप जो है चालू हो जाएगा। यहाँ भी ओके करके नेक्स्ट कर दे। कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं आपको, सीधा सीधा नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाइए, ठीक है। जब आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे ठीक है, ये फायरवॉल ऑफ करने के लिए या उसकी सेटिंग चेंज करने के लिए कह रहा है, आपको कुछ नहीं करना, यहाँ भी आपको यस करना चाहिए, तो आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब आपको ये करने के बाद यहाँ पे आपका प्रिंटर सर्च होके आ जाएगा। बाय the वे किसी का नहीं आ रहा है तो वो दोबारा एक बार सर्च करा ले, कई बार नेटवर्क में प्रॉब्लम होता है तो नहीं आता, नॉर्मली आ जाता है, बाकी कोई इशू नहीं। देखो ये मेरा आ गया। ठीक है, तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे और ये खांचे में इसमें यहाँ टिक का निशान भी कर देंगे और उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो है एक बार फिर से ये प्रिंटर आ जाएगा, विंडो दूसरी खुलेगी, इसमें भी आपको ये सिलेक्ट करना है। ठीक है, ये सिलेक्ट करेंगे और फिर से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद अब ये सेटअप चल रहा है और ये सेटअप जो है कई बार एक दो मिनट में हो जाता है, कभी-कभी ये पाँच मिनट भी लेता है। तो आप टेंशन ना लें, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी, ये आराम से हो जाएगा। आप चाहे वो दो मिनट में हो चाहे पाँच मिनट में हो, आप टेंशन नहीं लेना, सेटअप चलने दीजिए। ठीक है, तो अभी ये देखिए हो रहा है, इसको होने देते हैं। ठीक है, होके इस तरह से बताएगा। तो अगर आप एग्जिट कर देंगे तो आपका लैपटॉप या कंप्यूटर रिस्टार्ट नहीं होगा, और यहाँ टिक करके करेंगे तो रिस्टार्ट हो जाएगा। तो मैंने टिक कर दिया है और यस स्टार्ट कर दिया, तो मेरा लैपटॉप देखिए ये रिस्टार्ट हो रहा है। तो इससे ये होगा कि ड्राइवर जो है प्रॉपर इंस्टॉल हो जाता है। कभी-कभी क्या है, एग्जिट डायरेक्ट कर देते हैं तो प्रॉपर इंस्टॉल नहीं हो पाता है। तो सही तरीका यही है कि आप एक बार रिस्टार्ट मार दें। ठीक है, तो रिस्टार्ट मारने से क्या है, प्रॉपर इंस्टॉल हो जाता है और आपका ड्राइवर जो है शो कर जा, कर जाता है कि इंस्टॉल हो गया। अभी ये पूरा रेडी हो जाए तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। और एक सेटिंग भी बताऊंगा कि अगर प्रिंट देने पे आपका लाल लाइट आ रहा है, रेड लाइट आ रहा है, तो उसको कैसे सॉल्व करना है। तो लास्ट तक बने रहिएगा, वो मैं आपको आखिर में सेटिंग बता दूंगा। ठीक है, पेज वगैरह कैसे सेट करते हैं क्या है वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा ड्राइवर्स में। तो पहले मैं ड्राइवर्स इंस्टॉल कर लूँ और एक पेज जो है प्रिंट कर लेता हूँ, आपको उसकी जानकारी भी दे दूंगा। वीडियो पे बने रहिए और लाइक कमेंट भी करिए। ठीक है, अब मैं लॉगिन कर लेता हूँ अपना पासवर्ड डाल के। ठीक है, अभी मैं टेक्स्ट पेज वैसे तो जो है मैंने निकाल लिया है, फ़िलहाल चेक कर लिया है। अब मैं आपको एक प्रिंट दे के देख लेता हूँ। ठीक है, ये टेक्स्ट पेज मैंने निकाल के चेक कर लिया। देखिए ये आया है, एक इमेज है मेरे पास, इसको मैं ओपन करके प्रिंट करने जा रहा हूँ। तो कंट्रोल पी कर लेगा, ठीक है, ये देखिए इस पे जाने के बाद यहाँ ऊपर देख लीजिएगा, लेफ्ट साइड में जो सबसे ऊपर है, यहाँ पच्चीस पच्चीस या पच्चीस बीस जो भी आपका प्रिंटर है वो शो करना चाहिए। अगर नहीं कर रहा तो क्लिक करके वहाँ पे आप वो कर दीजिएगा जो भी आपका प्रिंटर है, ठीक है, और प्रिंट दे दीजिए। प्रिंट जैसे देंगे तो देखिए लाइट ब्लिंक करने लग गई है और ये नीचे प्रिंट भी आ गया है। तो इस तरह से आप प्रिंटर ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए आराम से प्रिंट ले लिया इसने। इस तरह से आपका प्रिंट आ गया और ड्राइवर आराम से इंस्टॉल हो गया है। तो आप जो है, अब मैं आपको जैसा कि मैंने कहा था कि कैसे आपको सेटिंग करनी है ड्राइवर्स वगैरह में, या चेक करना है कि मेरा ड्राइवर इंस्टॉल हो गया है कि नहीं हुआ है, वो आप पहले भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए चेक करने के लिए आपको कंट्रोल पैनल में जाना होता है, ठीक है। कंट्रोल पैनल में जाने के लिए आपको मैं बता देता हूँ क्या करना है। कंट्रोल पैनल यही जैसे मेरी विंडो है तो इसमें आपको करना कुछ नहीं है, आपको सीधा कंट्रोल पैनल में जाने के लिए यहाँ सर्च में जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है कंट्रोल। कंट्रोल लिखेंगे तो आ जाएगा, शो कर जाएगा। डिवाइस ये देखिए ऊपर सबसे ऊपर आ गया कंट्रोल पैनल, ठीक है। इसको आप सिलेक्ट करेंगे, ये देखिए मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ तो ये विंडो खुल रही है पीछे। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। इसमें आपको बहुत सारी सेटिंग मिल जाएंगी कंप्यूटर की, बहुत सारी चीज़ों की, तो आपको वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप केवल अपना काम करें, ठीक है। वो काम मत करें कि आप बाद में प्रॉब्लम में आ जाए। तो मैं इसमें ढूंढ रहा हूँ डिवाइस एंड प्रिंटर, ठीक है। तो ये देखिए डिवाइस एंड प्रिंटर जो है अभी मैं दिखा रहा हूँ, आप भी थोड़ा देखिए कहाँ पे है, ठीक है। ये देखिए ध्यान से देखिए कहाँ पे है डिवाइस एंड प्रिंटर, ये रहा, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट करेंगे और ये देखिए मेरा प्रिंटर बन के आ गया है सेकंड ऑप्शन पे, ठीक है। ये देखिए इसको आप राइट क्लिक करेंगे और प्रिंटर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ चाहिए तो डायरेक्ट टेक्स्ट पेज दे सकते हैं, मगर मैं पेज सेटअप आपको बता दूं जैसा कि मैंने कहा था। तो इसमें देखिए ए फोर ए फोर ही होना चाहिए। कई बार क्या नीचे मैच पेज करके आता है तो वो गलत है, तो आप यहाँ नीचे ऊपर आप ए फोर ही रखिए या जो भी आप निकाल रहे हैं उसको रखिए। आप सेटिंग यहाँ पूरी प्रॉपर चेक कर लें कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आप जो है पेपर सोर्स में भी आपको सिलेक्ट करना रहता है, ठीक है, तो वो भी आपको करना रहेगा। इसको मैं पहले कर लेता हूँ ओके। अब फिर से जो है प्रेफरेंस में जाके पेपर सोर्स भी सिलेक्ट करना रहेगा। पेपर सोर्स सेलेक्ट करने के लिए यहाँ ऑटो ही रखिए, ठीक है, ऑटो ही रखना है आपको। और ऑटो रहेगा तो क्या है, आपका बाईपास या साइड में पेपर लगा, सेकंड ट्रे में पेपर लगा है, वो कहीं से भी लगा प्रिंट देंगे आप तुरंत वो उठा लेगा। और अगर आप एक कोई ट्रे सेलेक्ट करेंगे तो उसी ट्रे में पेज रहेगा तभी उठाएगा, नहीं तो नहीं उठाएगा। फिर आपकी रेड लाइट जलेगी तो आप कहेंगे कि मेरे मेरे प्रिंटर में तो रेड लाइट जल रही है, एरर आ रहा है। तो वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, आराम से इसको इंस्टॉल कर लें और इस तरह से इसमें आराम से सेटिंग कर लें। अब एक चीज़ और कर लें कि आप जब भी प्रिंट दें तो आपको कुछ करना ना पड़े, सीधा प्रिंट आए तो राइट क्लिक करेंगे, सेट डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर लेंगे, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, सेट डिफ़ॉल्ट सेटिंग करके ओके कर देंगे। इस तरह से टिक बन के आ जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि आप जो भी प्रिंट देंगे नॉर्मली वो ऑटोमेटिकली इस प्रिंटर पे चला जाएगा। अगर आपके यहाँ दो चार और प्रिंटर हैं तो भी इस पे ही डायरेक्ट जाएगा, अगर सेट डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो। अगर सेट डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे तो आपको हो सकता है प्रिंटर सिलेक्ट करना पड़े, ठीक है। तो वीडियो पे बने रहें, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।